Good morning my dear friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स आप लोग से Sunday Update का वीडियो शेयर करूंगी और बारिश आज जो है लगातार रात से बारिश हो रही है, अभी भी बारिश हो रही है। मैंने ग्रीन ग्रास हटा दिए हैं जो आर्टिफिशियल ग्रास मैंने लगाए थे, क्योंकि मिट्टी बहेगी और मेरा ग्रास जो है गंदा हो जाएगा। और रात से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो देखती हूँ फ्रेंड्स कितने देर तक मैं वीडियो बना पाती हूँ। कोशिश करूँगी Sunday Update आप लोग से शेयर करूँ, पूरा गार्डन का व्यू दिखाऊँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। और देखिए बारिश होने से एक चीज़ का और ध्यान देना पड़ेगा फ्रेंड्स हम लोग को, जो गमले में है जो पानी जो है भर जाता है बारिश होती है तो, तो ड्रेनेज होल जो है वो बंद हो जाते हैं, इस कारण से इस तरह की परिस्थितियाँ होती है। देखिए अडेनियम में नई नई पत्तियां आ रही है और मुझे लगता है अडेनियम को मुझे यहाँ से हटाने पड़ेंगे और ऐसे जगह पर रखना पड़ेगा जहाँ बारिश का पानी ज़्यादा इनको ना मिले। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने जो सेटअप तैयार किया है वहाँ पर मैंने कोशिश की है ऐसे प्लांट को जिनको थोड़ा सा इनडायरेक्ट सनलाइट की ज़रूरत हो ऐसे प्लांट रखे। तो आप लोगों ने कल देखा ही है मैंने इंडोर प्लांट भी यहाँ ऊपर टेरिस पर लाकर रख दिए हैं। और ज़्यादा कोशिश करती हूँ फ्रेंड्स कि इंडोर प्लांट मैं अपने गार्डन में ऐड ना करूँ, लेकिन नर्सरी जाती हूँ तो लालच आ जाता है और मैं लेकर <laughs> आ ही जाती हूँ एक दो इंडोर प्लांट, पर दिक्कत होती है। और ये बात तो ज़रूर कहूँगी कि टेरिस पे गार्डनिंग करते हैं तब तो आपको वाकई में परेशानियाँ होती हैं। इंडोर प्लांट जो है भगवान भरोसे ही रह जाते हैं। ख़ास तौर पे समर सीजन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। रेनी सीजन और विंटर सीजन में तो बहुत अच्छे से चल जा-, जाते हैं, लेकिन समर सीजन में पूरी पत्तियां जल जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे प्लांट इंडोर रखे हैं और बहुत अच्छे से ये लग रहे हैं। और बारिश का जब पानी पौधों को मिलता है ना फ्रेंड्स, तो पौधे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। और पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि उनकी जो पत्तियों का कलर है वो काफ़ी खूबसूरत लगता है। हम सावरिंग ज़रूर करते हैं समर सीजन में, लेकिन उतना अच्छा नहीं लगता जितना बारिश में लगता है। देखिए कुछ मैंने गुलदाउदी की कटिंग भी लगाई है, तो कटिंग मैं अब आप लोग से शेयर करूंगी। जो जो कटिंग मैं लगाते जाऊंगी गार्डन में आप लोग से मैं शेयर करते जाऊंगी। और इस बार जो है मैं सिर्फ आप लोग को कटिंग लगा कर बताऊंगी फ्रेंड्स, ज़्यादा कटिंग नहीं लगाऊंगी क्योंकि प्लांट बहुत सारे हो जाते हैं, फिर मेरा वर्क भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इतने सारे प्लांट हो जाते हैं तो प्लांट को तो फेंक नहीं सकते बाहर, तो उनको भाई अपने गार्डन में तो हमें जगह देनी ही पड़ती है। उसके लिए पॉट भी लाने पड़ते हैं, मिट्टी भी लानी पड़ती है। जितने ज़्यादा प्लांट होंगे फ्रेंड्स उतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो अभी एकदम डिटेलिंग से तो Sunday Update का वीडियो लगता है मैं नहीं दिखा पाऊंगी, बारिश फिर से स्टार्ट हो गई है। एक्जोरा में देखिए इस तरह के फ्लावर्स आने लगे हैं। और कल ही जैसा मैंने आप लोग को बताया था कि फर्टिलाइज़र देने का टाइम अब बिल्कुल आ गया है प्लांट को, ख़ास तौर पे परमानेंट प्लांट है उनको भी।
तो मैं फर्टिलाइज़र कौन सा दूँगी आगे मैं आप लोग को दूसरे वीडियो में शेयर करूँगी, क्योंकि अभी मौसम बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और देखिए बहुत सारे अभी तो फ़िलहाल आपको यही चेक करना है कि कौन कौन से गमले में आपका बारिश का पानी जो है इस तरह से रुक जाता है तो उनके ड्रेनेज होल को आपको अच्छे से ठीक करना पड़ेगा, नहीं तो प्लांट जो है ख़राब हो जाएँगे, रूट्स जो है गल जाएँगी और ख़राब हो जाएँगे। तो मुझे भी यही करना पड़ेगा। सारे हिबिस्कस आप देख रहे हैं जिनकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी, कुछ हिबिस्कस और भी हैं जिनकी मैं अभी इस समय प्रूनिंग करूंगी। तो जून में आप इस तरह की जून जुलाई में प्रूनिंग कर सकते हैं जो प्लांट बड़े बड़े हैं। ये अपराजिता का बेल है, देखिए मैंने इसे बीज से ग्रो किया है और इसे मुझे अब पॉट देना पड़ेगा, इस वजह से मैंने इसे ग्रो बैग में ही रहने दिया है। और देखिए यहाँ पर बोगनविलिया बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आप लोग को बताया था कि मैं रेनी सीजन में नया सेटअप अलग से तैयार करती हूँ, तो यही मेरा नया सेटअप है। और रेनी सीजन में मेरे गार्डन का लुक कुछ इसी तरह से मैं रखती हूँ। सेंटर पे मैं इस तरह से कुछ ना कुछ सजाने का हमेशा प्रयास करती हूँ। और मेरे टेरिस में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि जिस साइड मेरा स्पेस ज़्यादा है फ्रेंड्स, उस साइड पानी जो है थोड़ा ठहरने लगता है। यहाँ पर क्रोटोन की देखिए मैंने कटिंग लगाई है, सारी की सारी कटिंग जो है ग्रो हो गई है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि समर में कटिंग ग्रो नहीं होती, तो चलिए मैं आज दिखाते चलती हूँ आपको मैंने कितने सारे कौन कौन से प्लांट की कटिंग लगाई है। तो क्रोटोन का तो आपने देख ही लिया है। और यहाँ पर सिंगोनियम देखिए इस तरह से मैंने रखा है। कैलेंचू की मैंने सोचिए इतनी गर्मी में कैलेंचू की मैंने कटिंग लगाई है और सारी कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। ये थर्माकोल बॉक्स वाली भी कटिंग ही है, देखिए कितनी बड़ी बड़ी हो गई है। इसे मुझे यहाँ से हटाना पड़ेगा क्योंकि बारिश का पानी इसमें ज़्यादा ही पड़ रहा है, ख़राब हो जाएंगे, गल जाएंगे सारे प्लांट। और काफ़ी अच्छे हेल्दी प्लांट है। और बहुत सारे ऐसे कैलेंचू की कटिंग मैंने और भी टब में लगाए थे छोटे छोटे, कल मैंने वीडियो में शेयर भी किया था, मेरे वीडियो में जाकर आप देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, बारिश होने के बाद हमारे पौधे जो है बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और इस तरह के अभी आप कटिंग लगा सकते हैं। तो जून का समय है, तो जून जुलाई में हम कटिंग लगाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। और इस बार मैं जो है बहुत सारे कोलियस के प्लांट भी मैंने लगाए हैं खाली पॉट में। तो उसको पिंचिंग करते जाइए और जैसे आप पिंचिंग करते हैं तो प्लांट काफ़ी बूसी होते जाता है। तो इस समय विंटर सीजन के भी प्लांट की हम कटिंग लगा सकते हैं और अपने विंटर की तैयारियां भी कर सकते हैं जून जुलाई में। तो मैं बहुत जल्दी ही आप लोग से वीडियो शेयर करूंगी कौन-कौन से कटिंग जो है जून जुलाई में हमें लगाने चाहिए। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप लोग बताइएगा मेरा गार्डन कैसा लगा। और ग्रास मैंने हटा दिया है तो शायद उतना अच्छा भी नहीं लग रहा होगा। और ग्रास हटाने का रीज़न वही है कि यहाँ मिट्टी बह के आती है, तो मुझे टेरिस में थोड़ा सा इंतज़ाम और करना पड़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि कोई दिक्कत ना हो और मेहनत काफ़ी करनी पड़ती है। तो सारे प्लांट तो अभी बहुत अच्छे से चल रहे हैं। देखिए यहाँ पर पेंटास, पेंटास में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ये है यूफोरबिया मिली, इसमें बंचेज में छोटे-छोटे फ्लावर्स आते हैं। और देखिए बातों ही बातों में बारिश फिर से स्टार्ट हो गई है तेज़ी से।
तो बारिश के दिनों में थोड़ी सी दिक्कत यही हो जाती है कि ज़्यादा बारिश होती है तो वीडियो बनाना थोड़ा सा संभव नहीं हो पाता और इतनी सारी तैयारियाँ मैंने नए सेटअप में किया है और उसका वीडियो मैं शेयर नहीं कर पाई हूँ। उसका रीज़न ये है फ्रेंड्स कि मैं सारे जितने भी सेटअप मैंने तैयार किए हैं उसका वीडियो अगर मैं बनाने चलती तो मेरा काम जो है चार दिन के बजाय आठ दिन लग जाता। इस वजह से मैंने कोई वीडियो नहीं शेयर किया आप लोग से, सीधा सेटअप ही दिखाया है। बाकी आप समझ ही सकते हैं कि इतने सारे प्लांट की मैंने जो है पहले से तैयारियाँ की थी, इस वजह से मेरा नया सेटअप तैयार हो पाया है। और आप लोग भी अपने गार्डन को खूबसूरत बनाइए, सुंदर बनाइए, साफ़ सुथरा रखिए। और मैं भी कोशिश यही करती हूँ कि जितना ज़्यादा हो सके क्लीनिंग रखूँ अपने गार्डन में और समय दे पाऊँ। तो जो भी समय मुझे मिलता है फ्रेंड्स, मैं अपने गार्डन में ही समय देना ज़्यादा पसंद करती हूँ, जैसे ही मुझे घर से या घर के कामों से फुर्सत मिलती है। तो अभी मैं दिखाऊंगी आपको नीचे पोर्च गार्डन भी दिखाऊंगी। पोर्च गार्डन में भी काफ़ी दिन हो गए मैंने आप लोग से शेयर नहीं किया है कौन कौन से प्लांट मेरे कैसे चल रहे हैं। यहाँ पर चाइना पाम की मैंने थोड़ी प्रूनिंग कर दी है, जो ख़राब से पत्ते थे उनको हटा दिया है। और गमलों में देखिए सारे मिट्टी के गमले मैंने यहीं रखे हैं, खाली गमले हैं, उनमें पानी भर गया है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। बारिश स्टार्ट हो गई है फिर से। तो रात से बारिश हो रही है, बारिश होती है तो भी दिक्कत है, नहीं होती तो भी दिक्कत है, लेकिन होना ही चाहिए बारिश, क्योंकि प्लांट को भी बारिश की ज़रूरत होती है। अब मैं आ गई हूँ फ्रेंड्स नीचे पोर्च गार्डन में। तो देखिए मेरे अरिका पाम काफ़ी अच्छे से बढ़ रहा है। एक टेंगल हार्ट का प्लांट भी मैंने यहाँ रखा है जो बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है और काफ़ी अच्छे से हैंग किया है मैंने और इस तरह से चल रहा है। ड्रेसिना की ये वैरायटी है जो बहुत प्यारी लगती है और अगर इसे आप थोड़े से सनलाइट में रखेंगे तो इसका कलर बहुत प्यारा उभर कर आता है। तो इस तरह से मेरा ये इंडोर प्लांट है। तो चलिए इंडोर प्लांट की शुरुआत करते हैं। और देख दे, देखिए ये वाला है डिफेनबेकिया की वैरायटी, बहुत प्यारा, बहुत ही खूबसूरत। और देखिए इसकी पत्तियां वाइट है, वाइट होने के बाद ये बाद में ग्रीन हो जाती है और बहुत ही खूबसूरत लगता है ग्रीन और वाइट का कॉम्बिनेशन। ड्रेसिना की वैरायटी है। देखिए ड्रेसिना के पत्तों को फ्रेंड्स आपको साफ़ करने पड़ते हैं जिससे कि वो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। मेरे पास समय की कमी की वजह से मैं उतना क्लीनिंग नहीं कर पाती, सिर्फ सावरिंग करती हूँ। और ये है देखिए यहाँ पर भी बहुत सारे इंडोर प्लांट रखे हुए हैं। एग्लोनिमा की वैरायटी है ये। और देखिए पीस लिली में अभी भी मेरे गार्डन में फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन फ्लावर का साइज़ जो है थोड़ा छोटा हो गया है और मैंने कोई फर्टिलाइज़र भी नहीं दिया था। तो इस तरह से मस्त से चल रहे हैं और फ्लावरिंग भी हो रही है। और ये क्रोटोन देखिए मेरे गार्डन में जितने भी क्रोटोन मैं लेकर आई हूँ उनमें सबसे प्यारा, सबसे खूबसूरत ये वाला लगता है मुझे, क्योंकि इनकी पत्तियाँ जो है हर पत्तियाँ अलग अलग डिज़ाइन में आती है, बहुत ही खूबसूरत दिखती है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है और इसका कलर भी बहुत ही खूबसूरत है। ये ड्रेसिना की एक और वैरायटी मैंने अपने गार्डन में ऐड की है, बहुत ही ब्यूटीफुल। और एग्लोनिमा काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं।
तो मैंने तो साधारण मिट्टी में ही लगाया है फ्रेंड्स अपना अपना जितना भी एग्लोनिमा की वैरायटी है उनको सबको। बाकी कई लोग तो स्पेशल मिट्टी तैयार करते हैं। तो मैं यही बताना चाहती हूँ कि मिट्टी आप किसी भी तरह का बनाएँ, अच्छे से ड्रेन आउट होना चाहिए पानी और पौधे काफ़ी अच्छे से चलते हैं। तो देखिए, जो मैं नॉर्मल मिट्टी अपने गार्डन के लिए बनाती हूँ, उसी पे मैंने एग्लोनिमा को भी लगाया है और बहुत अच्छे से चल रहा है। तो इस तरह से मेरा जो है पोर्च गार्डन है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स, आज का वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। आज की अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और मेरे नए फ्रेंड्स जो मेरा चैनल देखते तो ज़रूर हैं, वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, <laughs> मुझे भारी सपोर्ट की ज़रूरत है क्योंकि सब्सक्राइबर मेरे बहुत कम है फ्रेंड्स और आप लोग के कारण ही जितने भी सब्सक्राइबर बने हैं वो आप लोग के कारण ही हैं। तो थोड़े से सब्सक्राइबर मेरे भी बढ़ाइए, काफ़ी मेहनत करती हूँ मैं। तो इस तरह से मेरा पोर्च गार्डन है और प्लांट की ग्रोथ तो आप देख ही रहे हैं, काफ़ी अच्छे से प्लांट की ग्रोथ हो रही है। अब रेनी सीजन आ गए हैं तो रेनी सीजन में मैं सारे प्लांट को मैं जो है फर्टिलाइज़र दूंगी। कौन कौन से फर्टिलाइज़र मैं अपने सारे प्लांट को दे रही हूँ ये भी आप लोग से शेयर करूँगी। कोशिश हमेशा यही करती हूँ फ्रेंड्स कि कोई भी वीडियो अगर मैं बनाती हूँ या कोई भी प्लांट की कुछ करती हूँ तो आप लोग से शेयर करूँ वीडियो। तो फिर मिलती हूँ, बाय।